नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूँ दिनेश शर्मा करनाटक में कोरोना की केसों में कमी को देखते हुए राज्य सरकार ने कई प्रतिभंदों में धिल दी है करनाटक सरकार ने 31 जनवरी से नाइट कर्फ्यू को खत्म करने का फैंसला किया है साथी बैंगलूरू में सोमवार से सभी स्कूल फिर से खोलने के लिए इजाज़त दे दी गई है शिक्षा विभाग को स्कूलों में कोविड प्रोटोकोल के पूरी तरह से पालन करने के निर्देश दिये गए हैं राज्य सरकार ने कोरोना से संक्रमित मरीजों की आस्पताल में भरती संख्या कम होने पर ये ढिल दी है राज्य सरकार ने अपने आदेशों में कहा है कि सोमवार से नाइट कर्फ्यू हटेगा और इसकूल कोलेज भी खुलेंगे राज्य के शिक्षामंत्री बीसी नागेश ने इसकूल कोलेज खुलने को लेकर कहा कि इस दुरान कोविड प्रोटोकॉल का सक्ती से पालन किया जाएगा इसके अलावा प्रदेश में संशोधित दिशा निर्देशों के तहट मैट्रो रेल और अन्यसारवजनिक परिवहन बैठक शमता के साथ चलेंगे इसके अलावा राज्य में होटल, रेस्त्रा, कलब, पब और बार पूरी शमता के साथ खुलेंगे हाला कि थेटर, ओडिटोरियम और मल्टिप्लेक्स में 50% तक्सीमा निर्धारित की गई है वही राज्य सरकार ने जीम और स्विमिंग पूल को 50% चमता के साथ चलाने की इजाज़त दी है वही शादी समारों में 200 लोग घर के अंदर और 300 लोग बाहर शामिल हो सकेंगे इसके अलावा राज्य सरकार ने धार्मी की स्थलों को 50% चमता के साथ खोलने की अनुमती दी है आपको बता दें की करनाटक में शुकरवार को कोरोना के 31,180 में नई मामले सामने आये थे जो गुरुवार की तुलना में करीब 7,000 केस कम हैं इनमें से करीब 50% केस बैंगलूरू में दर्च किये गए थे राज्य में एक दिन पहले ही कोरोना से 50 लोगों की मौत हुई थी इनमें से 8 मरीज बैंगलूर के थे वहीं प्रदेश में पिछले 24 घंटे में 71,000 बानमे लोग कोरोना से ठीक हुए हैं इस खबर में फिलाल के लिए इतना ही ताज अपडेट्स के लिए आप बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ